हाई, सलाम अलगूम, गुड़ाक्टर नून, नमस्कार, सस्यकार, मत्रा की नगरिये के रादे, रादे, आठ महीने, आठ महीने का टार्चर, सब से पहले आप सब लोगं का 138 करोड भारतियों का, अपने देश भास्यों का, मैं शुकरिया अदा करना चाहूँगा, धन्न्यवाद अदा करना चाहूँगा, जिन्होंने मेरे लिए शोशल मीडिया पे हो, चाहे दौाइं मागी हो, चाहे प्रातना की हो, चाहे मंदिल गए हो, गुर्द्वारा गए हो, मस्जिलों में, चर्च में, हर जहाँ जहाँ से इतनी दौाइं मेरे लिए हुई हैं, मैं सूझ भी नहीं सकता था कि लोग मुझे इतना चाहते हैं आप सब का बहुत बहुत शुक्या वनना तो इस बार जेल में इतनी मतलब पांच दिन तक पांच पांच दिन तक मुझे खाना तक नहीं दिया गया इतना टॉर्चर किया गया मेंटली भी और फिजिकली कि क्या बताओं कि आपको अगर कहा जाया खुद को पोशर का सिकार हो गया हूं पैर दिखो गए कभी अभी दिखाता हूं तो ऐसा लगेगा कि मतलब लकड़ी हो गया है पर निकल आया बाहर और जुडिश्री का बहुत शुक्या गजार हूं जुडिश्री ने बहुत जुडिश्री ने बहुत अच्छा ओडर दिया है और उन्हें साफ साफ कहा है कि डॉक्टर कफील ने जो अलिगर में भाशर दिया था वो कोई भड़काव भाशर नहीं था वो देश की यूनिटी के लिए अखंड़ता के लिए एक जुपता के लिए था और उन्हेंने साफ साफ कहा है। डॉक्टर कफील ने हेल्थ पर बात किया है, इंप्लाइमेंट पर बात किया है, एद्जूकेशन पर बात किया है, रोटी, कपड़ा, मकान पर बात किया है। हाँ जरूर NTCA के खिलाब बुला है नर्सी खिलाब बुला है पर ये भी कहा है कि जो भी प्रोटेस्ट हो गांदी जी के आहिंसा के सद्भावना के साथ होना चाहिए कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए सबसे भाई मिलकर भाई चारे के साथ मिलकर सबको साथ हाना चाहिए पिर भी उसके बाद जिस तरह से मुझे टॉर्चर किया गया मुंबई एरपोर्ट से पकड़ गया तालीज घंटे तक इंट्रोगेट किया गया एस्टीएफ की टीम ने ऐसे सवाल पूछे अरे आपने तो कोई पाउडर बना लिया है जिससे करोड़ों इंडियन मर जाएंगे मैंने बहिए मैं डॉक्टर हूं बच्चों का मैं कहां से पाउडर मना लूँगा करोना की बात कर तो मैं कोई पालिटीशन तो हूँ नहीं आप जपान गए थे मैंने गहां पाकिस्तान क्यों नहीं बोल दिया अरे जपान कैसे इंडिया से बाहर कैसे जा सकता हो जब पास्पोर्ट मेरा जुडिशरी के पास जमा है तो एक तरह से बहुत चौर्चर किया फिर जेल में रहक जहां पर एक सोपचास कैदी थे वो नौ महीने का बियाडी आक्षियन ट्रेजिडी के बाद जो नौ महीने का दर्द था उसको उससे जादा उससे कई गुना हजारों गुना जादा पतली पानी की तरह दाल कच्ची रोटियां वही सुबा शाम खाना है जीना था उमीद थी कि आप लोगों से दुबारा मिल सकूँगा उखातिब हो सकूँगा आप लोगों से बात कर सकूँगा और आप सब की दुआए काम आई हैं आज आपके साथ हूं फिर से दुबारा आशिब बाइन तन्वी बाई असलाम लकुम मत्रुआ की नगरी कृष्ण जी की पवित्य नगरी में रहे के बहुत कुछ सीखा कि किस तरह से भगवान कृष्ण ने कहा है कि कभी भी किसी को धोका नहीं देना अपना दिल साफ रखना यही धर्म होता है और हम लोग रमायड देखते थे नोवए से दसवए तक हर रोज आता था लागडाउन के टाइम भी तो उसमें भी जो उत्तर रमायड में महाश्री वालमीकी जी ने श्री रामचन जी को जब एक बात कही थी जब उन्होंने धनुशुरार उठा लिया श्री लवकुष के खिलाफ ही तो उन्होंने कहा था कि राजा का धर्म राज धर्म होता है राज हट नहीं पर यहां तो राजा मेरा बाल हट पे आ गया बच्चों की जान बचाने के इतनी बड़ी सजा दोगे भाई कि क्या बच्चों को जान बचाना इतना बड़ा गुणा हो गया था सुरी लोग फोन करें फोन नहीं कीजिए कोई भाई में खुछ दिर बात करनूं बहुत दिनों बाद आड़ महीने बाद आपसे राके शौदी साब थैंशुक्रिया वैबब ऑटक ठैंक यू यार ठैंक कि अधिने उस वक्त जेल लखना फिर बहराईच वाले कांड में भी दो महीने जेल लखना फिर आठ महीने इतना टॉर्चर कराना जेल में बार बार सिर्फ यही कहा जा रहा था कि तुम उन सत्तर बच्चों की बात नहीं करोगे जो सत्तर बच्चे आउक्षिन की कमी से मर नहीं है उनकी कभी बात नहीं करोगे उनको भूल जाओ कैसे भूल जाओ अपने सामने मरते हुए उनको दिखा है कुरोणा के टाइम जब इस भारत में इंडिया में कुरोणा ने इंट्री नहीं की थी 27 जनवरी को मैंने वीडियो डाला था कुरोणा पे लेके और उस वक मैंने साफ साफ कहा बताया था क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे इस से बचना है और 30 जनवरी को पहला केस इंडिया में आया मैंने मानिनी है पधान मंत्री नरेन मोदी जी को 19 मार्ट को ही एक लेटर जेल से सुप्रिटेंडन जी के दारा बिजवाया और उसमें साफ कहा कि हम कम्निटी ट्रांस्विशन से बस नहीं सकते हमारा भारत देश ऐसा है क्योंकि मैंने पूरा भारत घुमा है कितनी गरीबी है एक घर में चार चार लोग कैसे रहते हैं एक पूरी जुगी जो बड़ी बस्ती होती है हजारों लोग उसी में रहते हैं जैदू भाई जी, तो उसमें रहते हैं वो कैसे रहते हैं, कैसे दोगज की दूरी रहो, कहे देना आसान होता है, पर वो इतना आसान नहीं है गरीबों के लिए, कितने माइगरेंट ब estudio में गये, ट्रेनों में दब गये, गरीबी कितनी है, आज क्या हालत हो गई है हमारे देश की कुरोना वाइरस इस तरह से फैल चुका है कि हम दुना के दूसरे नंबर पे पहुचने वाले हैं ब्रजील को भी छोड़ देंगे छेंदनेन मोजी किद्धी के दोस्ट ट्रम्प सहब और ये इंडिया फस्ट और सेकेंड नंबर पे रह गया है 48 लाख कुरोना वाइरस से केस हो चुकी है और 60,000 से ज़्यादा मोते हो चुकी है बहुत कुछ करना चाहता था इस कुरोना वाइरस के लिए 8 महिने में शायद बहुत कुछ कर सकता था पर करने नहीं दिया गया जेल में जान बूच के मुझे इस तरह से रखा गया कि मतलब समझ लिए कि टॉयलेट करने के लिए आधे दे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी नहाने के लिए आधे दे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी गर्मी एतनी हो जाती थी कि कपड़ा पहन के पूरा नहा के पूरा बिस्तर बिचा के बिस्तर को भी भिगा देता था तब जाके लेटता था और वो डेड़र सो लोग पांसो चौतिस लोगों की रहने की जंगा है वो लेकिन सोला सो कैदी थे अब बताईए वहां पर कैसे शोशल लिस्टेंसिंग हो जाएगी वो एक खौफ था लोगों की सांसेंस लोगों की बद्बुआं लोगों की मतलब पिशाब के महेक अरे एक टॉलेट होता था एक सो पचास लोगों के बीच एक टॉलेट किस तरह से जिन्दगी गुजरी है और एक बात बता दूं स्रीव मैंने ही सफर वक्रिया हूं पूरी फैमली को हरास किया है पूरी फैमली को जिस तरह से परताईट किया गया है उसका कोई ब्यान नहीं है मेरी बच्ची मेरा बच्चा जो 11 महीने का था जब चल नहीं पाता था तो उसे छोड़ गया था आज चलता है दोड़ता है बोलता है पिछली बार भी जब BID में 70 बच्चे मरे थे और उस वक भी बिना बाद के जूट केस में फसा के जेल भेज दिया गया और जब 9 महीने भी के बाद ने कहा गया अरे डौक्टर कफील की कोई गलती नहीं थी तो भी जब बाहर आया तो मैंने अपनी बच्ची को चलते हुए देखा उस वक भी अपनी बच्ची जब उसको छोड़ के गया था तो भी वो ग्यारा महीने के थी, चल नहीं पा रही थी, वो बड़ी हो गई थी, आज मेरे दोनों ही बच्चे, मेरे ही दोनों बच्चे, मैं मैं खुद अपना बाप होके, मैंने दोनों बच्चे मुझे बाप पापन का मतलम नहीं समझते हैं, अबुजान का मतलम नहीं समझ पाते है पिता जी का मतलम नहीं समझ पाती है ये दर्द है मेरी माँ 65 साल की बुड़ी होके हाई कोट और सुप्रीम कोट के चक्कल लगाती रही तब जाके ये जीत हुई है और जुडिश्री ने इतना अच्छा अड़र किया है एक बात और करा दूँ STF का शुक्र अगजार हूँ कि उन्होंने मुंबई से मत्वरा लाते वक्त मेरा इंकाउंटर नहीं कर दिया विकास दूबे की तरह वरना तो शायद वो मुझे मारी देते लोगों की आवाज को दबाना ही इनका काम है बहराल आड़र आपको पढ़के सुनाना चाहूंगा इतना अच्छा आड़र गुमिन मातुर साब ने ने किया है सुक्रीम कोर्ट का भी दन्यवाद करुआ वरना तो हाई कोर्ट मेल डेट पे डेट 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 पे डेट हर चौदा निन पे कैसे एक एक दिन कटेगा एक घंटे कटेगा ये सोस्ता था कैसे वो टाइम आएगा जब वो मैं बहान निकल पाऊंगा कब मेरी जज मेरी कोई बास सुनेगा इसलिए हम लोग सुप्रीम कोर्ट मेरी माँ 65 साल की बोड़ी माँ सुप्रीम कोर्ट का शुकुप अच्छा और दिया उन्दरी इस इसमें साफ साफ लिखा है कि कि MBBS करने के बाद 2016 में मैंने जॉइन किया था, 2017 में घटना हुई थी, एक साल का जूनियर था, मैं जूनियर मोस डॉक्टर, अब फिर भी उन बच्चों को बचाने के लिए जीजान लगा दी, और उसके बावजूद उनको जेल भेज दिया गया, और ये नहीं, इसके अलाव नहीं, दपेटिशनर और इस अधर फैंबली मेंबर, इंक्लूदिंग देटोनी, वर कंटिनूशनी हरास्ट और विक्टमाइज बाइज बाइज स्टेट अथार्टिस, इंक्लूदिंग अधिस्टिक अधिस्टेशन गोरकपुर बाइज सेवरेल मीन्स, मेरे यानि कि खुद मौजूर रहते हैं, 500 मिटर दूरी के, आज तीन साल होने जा रहे हैं उस बात को, एक भी कोई गिरिफ्तारी नहीं है, कोई चार्ज नहीं हुआ है, बहराल आते हैं, AMU के जो लोग कहते हैं कि भाशर मैंने गलत दिया था, उसके बारे में, कहते हैं कि मैंने भढ़क पूरी स्पीच लिखी हैं उन्होंने, पूरी स्पीच, दा वर्जन अब दे स्पीच, पूरी स्पीच लिखी है, एक एक लाइन लिखी है कि जो मैंने बोला है, और उसमें उन्होंने कहा है, कि मैंने ऐसा कोई बात नहीं की थी, जो कि किसी भी धर्म के बीच में नफरक पह मेंने बात किanky ahora की यूनिटी की सद्भावना की, देशित की हेल्थ की, इंप्लाइमेंट की एकनॉमी की, रोडー की हाउसिंग की मैंने बात की थि- उन्सत्तर बच्च catching जो भी आड़् मर Merci मैंने बात की थी कि हमारे 50 परसंट बच्चे कैसे कुपोशर का शिकार हैं मैंने बात की थी कि इंडिया कैसे AIDS और HIV का हैप बनता जा रहा है मैंने बात की थी कि 72 परसंट आफ पापुलेशन हमारी अभी भी हेल्थ स्ट्रक्चर महां पे है यह नहीं आज हालत दिखाई दे रही है ना आज कह रहा है हम इतना GDP खर्चा करेंगे एक परसंट GDP खर्चा होता था एक गरीब को इलाज नहीं मिलता है और मर जाता है तो बचारे कंधे पर लाद के लेके चले जाते हैं उसके लिए लड़ा था कैम किया पुरा इंडिया घूमा एक सो तीन कैम किये पचास हजार बच्चों को देखे बहुत से डॉक्टर बहुत से लोग मेरे सामिल थे बहुत लोगों ने साथ दिया पर हुआ गया उसको भी दवा दिया इस को रोना कर टाइम के मैं जब हो जिए कि रिएली मां काम कर सकता था शायद कोई नए द सकता था करोसेंगा है और फिर से मुखमंत्री योग अजितनाजी से निवेदिन करूंगा कि मुझे नौकरी बापस ले लें तीन साल से सस्पेंट किये हुए हैं कैसे जिन्दगी चल नहीं है कैसे फाइंशल कंडिशन है आपको बता नहीं सकता सुप्रीम कोड़ा हाई कोड़ की फ्रीज कैसे भरी गई है बता नहीं सकता पर लड़ा कहते हैं ना इस जुन की दौर में जुबा को कहते हैं ना कि इस जुन के दौर में जुबा खोले या कौन अगर हम भी चुप रहेंगे तो बोले या कौन तो बोलना ज़रूरी है किसी ना किसी को पुर्बानी देनी होगी तो शायद उपर वाले ने मुझे चुना है बहराल बाहर आ गया हूं खोशिश करूँगा कि सबसे पहले बिहार आसाम केरल करनाटकार कमिलनाडू जहां पर बार आई हुई है बार बार से तो एक बहुत ब जाते हैं लेकिन सबसे नकसान तब होता है जब बार का पानी चला जाता है पिछली बार हम लोग केरल-बासंad और बहुत काम किया था और इस बार भी काम करना चाहूंगा क्योंकि बार्ट पानी बीचने के बाद बहुत सी बिमारियां आती है महामारी आती है चिकन या मलेरिया डिंगू कालरा इसकिन डिजीज चमड़ी की बिमारियां आखों की बिमारियां कान बहना बहुत होता है उस पे काम करना चाहूंगा कोशिश करूंगा अगर योगी जी की किर्पा होगी नौकरी अगर वापस मिल गई तो किसी हास्पिजल से अटाइच होके रिसाइच करूँ कि कोई नई दवा इजाद हो पाए जिससे हमारा देश कि और किसी की मौत ना हो बढ़ता जा रहा हर रोज हजाल लोग मर रहे हैं एक का भी मरना बहुत खतरनाग बार जिसके घर में परिवार में एक मौत होती है वही हो जानता है एक भी मौत होती है और यहां तो सब 65-65 हजा लोग मर चुके हैं उस पर काम करना चाहूंगा और अगर वैक्सीन के लिए कहेंगे कि मैं गिनी पिक बन जाओं मेरे उपर रिसर्च हो जाए मैं खुद की का लगवालूंगा अपने आपको वालेंटियर करूंगा मैं यह मेरी नहीं योजना है अभी कुछ दिन अपने आडर पहुंच गया था हाई कोड़ का लेकिन फिर भी बारा घंटे तक यह लोग यही कोशिश करते रहें कि किसी तरह से कोई और केस में भसा दें जैसे इन्होंने पिछली बार अलीगर में जब मुझे गिरिफ्तार किया था मुंबई से जब मुझे बेर दस फरवरी को मि तो चार दिन तक चार दिन तक कोड के आदेश के दो दो बार आदेश के बाओ जो छोड़ा नहीं मुझे इल्लीगली मुझे डिटेन करके रखा और फिर एनसे लगा दी नेसे निशनल सिक्योरिटी आक मैं टर्रिरिस्ट हुचा दाड़ी बढ़ यह जो बढ़ जाती है जे कौन गरीब है कऊनु इमयर है कूं किस जाती कहा है कौं किस धर्म का है उसपढ है हिजाम लगाते है जिनका खुद का दिमाग गंडा होता है जो भरा होता है गंदगी से वह दिमाग लगाते है अभी यूपी से अभी यूपी से घर नहीं गया हूँ गोरकपूर नहीं गया हूँ क्योंकि लोग कह रहे हैं कि सरकार अभी किसी ना किसी किसी इसमें पसाने की कोशिश कर रही है फिर से कुछ कर दें या इनकाउंटर कर दें मरवा दें हो सकता हो आपके बीच में ना रहा हो हो सकता हो यह हमारी और आपकी आखरी मुलाकात हूँ यादो जी जी सही कह रहा है मिनास गलियर आप थेंक यू शुक्रिया शुक्रिया मोहंचान जिंगी चोजी समर साब थेंक यू तो मैं कह रहा था कि पुरुना वायरस ऐसी डिजीज है जो फैलती ही रहेगी मैंने उस वक्त 19 मार्च को ही लिग दिया था कि 30 से 40 लाख लोग उस वक्त मैंने इस्टिमेट किया था कि अफेक्टेड होंगे और अलेडी 30 से 40 लाख लोग अफेक् यह नहीं आएगी अभी यूपी भिहार और मदपदेश जैसे इसली लाकों में जहां बहुत पापुलेशन है वहां यह फैलने वाला है और बुली तरीके सही हमें बहुत काम करना पड़ेगा हमें मुझे आप सब की बहुत जरूरत है आप सब का बहुत सहयोग की जरूरत जी सहसाद साथ जी पांडे साथ नमस्कार नमस्कार रादे रादे किष्णा की नगरी में हो विन्दावन जरूर जाना चाहूंगा एक बार ठाकूर जी की दर्शन करने के लिए बात यहाँ पे लोग मन की बात करते हैं लेकिन यह नहीं बताते हैं अब आप देख लिए हम लोग तो टीव पे देख रहे हैं पिछले तीन महीने से सुषान सिंग सिंग राजपूत को ही सुने जा रहे हैं भाई फोन नए करो फोन करने के वाज़ा से बार बार पाॉज हो जा रहा है श्रां सिंग राजपूत की तीन महने से लगाता टी पे बात किये जा रहे हैं मन की बात लेकिन कोई यह नहीं बात कर रहा है कि हमारा जीडीपी कल परसों जीडीपी शायद रिलीज वुआ है और हमारा जीडीपी जो है बाई फोन नहीं करो मैं कहा रहा हूँ पर इस वर चन साहब कोई फोन ना कीजिए प्लीज कुछ बहुत दिनों बाद आप लोगों से मिला हूँ आप लोगों के चेहरे दिखाई दे रहे हैं मुझे समसुन मलिक साब नूर खान रियान खान साब अधितिराज साब अफताब तो आप सबसे बात करना चाहूंगा फोन ना करें तो मैं कहरा था कि जो में बातें हैं टीवेड जो होती है वो नहीं हो रही है शायद कुछ टीवे एंडी टीवी है या आपका मिरन ना हूँ है टाइ जो यहाँ पर बातें हो रही हैं वो यह नहीं हो रही है किस तरह से माइगरेंट हमारे करोडों लोग किस तरह से पैदल चले और चलते चलते मर गए उस धूप में कड़ी धूप में मर गए यह बात नहीं हो रही है कि अनेमप्लाइमेंट कितना बढ़ गया है लोगों को न लोगों की फैमिली है खादे रहें जी तिन च्छाय ज्यम्हेने तक- डात जोस्फндा हो गी ही नहीं इज अधो जत करो घुलकित अ क्येका गया करोו के लिए घुलकित हो गी हमारा जो जो कोई भी आप हास्पिटलल में जाना नहीं चाहता है आपने ध्यान दिया कोई भी बड़ा मंत्री कोई भी बड़ा अधिकारी कोई भी बड़ा जो है चीप मिनिस्टर हो या कोई भी मतलब मैं नाम नहीं लूँगा सब लोग विदानता में जाके इलाज करा रहे हैं विदानता यानि की नर्डा में करोड़ों रूपे का इलाज करा रहे हैं लें कोई भी सरकारी हास्पिटल में नहीं जाना चाहता है क्यों क्यों कि सरकारी हास्पिटल के हालत खराब है वहाँ गरीब जाएगा गरीब मरेगा और गरीब मरता है तो मर जाने क्या फरक पड़ता है तो जो लोग ये सुचते हैं कि बार-बार जेल में डालके, मारके, पीटके, तोड़के, यहां मारो, यहां मारो, उल्टल पड़ला आपको, डंडे से मारो, गान लाल कर दो एकदम पूरी तरह से, पैर पे मारो, करते रहो, ये एकदम तोड़ दो इसको, तो वो शायद नहीं जानते हैं कि, एक बात सिखाई गई थी कि, डरना नहीं है, I won't bend, I won't bend, मैं जुकूंगा नहीं, डरना आता नहीं हमें, चाहे जितना भी जरा लो, हर बार एक नहीं ताकत से उठेंगे, चाहे जितना भी जुका लो, कहते हैं ना कि, लोग हमें दुश्मने जां कहते हैं, अरे हम इस मुल्क की मिटी को भी अपनी मा कहते हैं, उसको तुम, जो है, उस पे एनसे लगा देते हो, कोट ने कहा है, कोट ने कहा है, कि जो कुछ है, यह अवैध एनसे लगा है, सारा अवैध लगा है, देखो कि क्या हालत बनाई है, बट्टी सावा आप बोल ले हो तो, देखो, क्या हालत बना दी है, मैं कूपोशर के लिए, वो कर रहा था, यह देखो, कि यह टांगे हैं मेरी यहाथ है कि खाना जो है कि लिखी का जो मैं खुद को पोशर का बच्चों का इलाज क्या करता था आज खुद को पोशित हो गया घरवालों को किस तरह से परशान किया गया है वो बता नहीं सकता पर आप लोग जो 138 करोड देशवासी हैं मेरे उन सब का साथ मैं कभी भूलूंगा नहीं खासकर कुछ लोगों का जो लोग बहुत करीब थे इंद्रा जैसिंग मैं पुजयल आयूबी एबाद सहाब मनोज सि मनी सिंग मनी सिंग एड़ोकेट मनी सिंग दिलिव कुमार साहब नजल इसलाम साहब ऐसे बहुत से लोग हैं मिनाक्षी शुक्रा मैं इसवान गाजी हाँ अलिकर के इर्फान गाजी सहाब है तो बहुत से लोग हैं सब का नाम तो नहीं ले सकता मैं बहुत से लोग 138 क्रोर्ड है सबने बहुत मवगत की तीडिया जल्दी बिहार आ जल्दी हम डॉटर कफील खान मिशन इसमाइल फाउंडेशन के तहत कैम लगाएंगा और इस बार एक बड़ी टीम बनाके एक साथ कई जहां पर असम बिहार तमिलनाडो करनाटका केरल आंद्रपरदेश जहां जहां पर मद्परदेश जहां जहां पर बाड़ने बस्चिम बं अपना गुरखपूर अपना उत्तरपरदेश हर जहां जाना चाहूंगा पूरा भरत में टीम बनाके हमीज़ बार एक बड़े लेविल पर कैम करेंगे और इसमें आप सब का बहुत सईयोग चाहिए मैंग वर्मा साहब आप कुछ लोगों से बाते कर लेता हूं मैंग वर्मा साहब सही कह रहे हैं दाड़ी कल काड़ दूंगा बच्चों का इंतजार कर रहा हूं बच्चे आ जाए एक बार उनसे मिलनूं उसके बाद मेरी गोटी वापस आ जाएगी अमनीश चाहवरा साहब जी हाँ बहुत मारा बहुत मारा फिजिकली और मेंटली बहुत टार्चर किया फिजिकल टार्चर होता है वो इस तरह से होता है कि शायद जख्म थोड़े भर जाते हैं पर जो मेंटल टार्चर होता है वो बहुत दिनों तक रहता है दिमाग खराब हो जाता है इन आठ माईनों में देखिए किस तरह से जुरियां आ गई हैं किस तरह से काले पड़ गया हूं किस तरह से जो हैं दस साल बुड़ा कर दिया है जुबेर पीके साब बोलना जरूरी है बोलेंगे नहीं तो कहते हैं कि बोलेंगे नहीं तो किसी को तो बोलना पड़ में यूएस से, यूके से, केनेडा से, स्विजलेंड से, बहुत से खत मेरे पास आया करते थे वहाँ पे जेल में, उन सब को बहुत बहुत शुक्रिया है, सत्या, सिर्खान साहब सत्की जीत होती है, सत्मे जैते, हमें अपने कांस्टिचूशन में बाबा साहब अमबेट करक और उसी की वज़ा से मैं बाहर आया हूँ, कुछ लोगों ने सरकारी एजेंसियों को जिस तरह से, अपने कबजे में करके लोगों को परतारीत करते हैं, वो सही नहीं है, अटोक्रेटिक यह हमारा देश डेमोक्रेटिक है, तो डेमोक्रेटिक कंट्री है, तो डेमोक्रेट पड़ेगा हम नहीं बोलेंगे कुर्बानी देनी होगी किसी ना किसी को कुर्बाई देनी होगी तुर्त मस मस शिरों कुमार साब यस थैंक्यो शाइना मुजर्बिया सिदान्शु कुमार हाँ कुछ दिन एक्सरसाइज करूंगा और हेल्थ बनाऊंगा क्योंकि जिन्दा रहना है जिन्दा रहना है आप लोगों के बीच रहना है और काम करते रहना है तो हेल्थ पे भी ध्यान दूंगा डेरिक कुजर्ट थैंक्यू या जरूर मैं करूंगा थैंक्यू शुबान जमाल सावाम मुहमत कलापटी फ्रम दुबई आल्दबेस थैंक्यू मैंने कहा ना गल्फ कंट्री से बहुत कार आया बहुत मिला है केरल के लोगों ने बहुत सयोग किया हुआ है पुरा साहुत ने पुरा नाट ने पुरा सेंट्रल ने बिहार के आवाल उठानी पड़ेगी मैं बच्चों के साथ नहीं हूँ चुकि कल रात में पुलिस की घेराबंदी हो रही थी और कुछ और बाते हो रही थी इसको हम डिसकस नहीं कर सकते हैं तो इस वज़ा से अभी बच्चे मेरे पास पहुंचे नहीं हैं मैं अभी अपने बच्च आऊ कि सीरेसली रोना चाहता हूं तब ज़ससे अधिक, बच्चों को से दूर कर दिया है गश्रदरों से अधार मां इंसे मिलना चाहता हैं सब्सक्राइब लगाओ परेड लगाओ आठ महिने तो मैंने अभी चार पंजे के लेटर में साइद लिखी आप लोगो साइद मिलना होगा चन्द मित्रा साहब थैंक यू मुदर्शी साहब बुश्रा दीपक जादो अमजद पंडी जी तयाव खान रोहित शुवम जैपरकास चाचा बिजेश बिजेश सिंग की बड़ी आदाई जो गुरक्पूर में थे योगेश सिंग जी सब आप लोग का सब लोग का बहुत बहुत धन्यवाद है कुछ और पूछना चाहेंगे कि फिर मिलेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आप सब का आदम गां आपको भी फूल गुलाब का फूल आप एक बात लास्ट में बस यही कहना चाहूंगा कि आप सबकी वजा से ही आप सबकी मेरी फैमली तो दोड़ी ही मिरी माँ बूडी माँ लोवर कोड से लेके मदवाली गड़ कोड से लेके अलाहाबाद कोड और फिर दिल्ली इस कुरोना वायरिस के टाइम में 65 साल की उमर में घूम रही थी एक वकील के पास दुक्रे वकी ही आप सबका ही बहुत-बहुत योगदान है आप सबके विदा शायद जो ट्विटर में मैंने सुना बारा लाख लोग एक बात हो गए हैं ट्विटर अकाउंट मेरा बैं किया हुआ है डाक्टर डी आर के फ डवली एल खान करके है इसको बैं किया हुआ उसके लिए आवा जस्टिस प्रिवेल यस अमिज सोहिल साब मुंम्मद गयूर कहिशी दिनेश कुमार यादो जी कुछ दिन अपने परिवार के साथ रहेगा में इडिया से दूर रहूंगा जी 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 जरूर जरूर राकेश चौदी साथ थेंक यू आदिल थेंक यू आप सबका बह कि और कुछ दिनों में ही आपके सामने नए जोश में नए जोश के साथ फिर से सामने आओंगा आपके साथ जी मैथ्यू साथ मिर्दूला मिर्दूला हाओ आर यू उबैद सनोच कुमार जी तैंक यू डाटर किर्थी सिना मुदसिर खायमत साथ जी जाजिब इतने सारे गुलाब मत भेजिए भाई बस बस नए अमिद्दिन साब जैसे आप कह रहे हैं कि वैसे ही आप लोगों का साथ चाहिए होगा हम लोगों को जो में बिसिक एश्यू है रोटी कपड़ा मकान और स्वास्त और नौकरी और सिक्षा की बात करनी है उस पर ही हम लोगों को काम करना है कि हर गरीब को 138 भारतियों को देश्वासियों को उनका अधिकार मिले चाहिना जो है घुसा जा रहा है देश के अंदर इस तरह से नहीं हमारे सैनिक पाकिस्तान के सरहदों पर मारे जा रहे हैं रोज उस तरह से नहीं सबको मोटोर जवाब देना है पर किसरी बार मैंने जो है इंसे कोशिश करूंगा इस्टार्ट करूं जहां पर हीर यादो लशकर साहब फिर से स्टार्ट करूंगा और कोशिश करूंगा जमीन जल से जल ले लूँ और हर घरीब का वहाँ पर फ्री इलाज हो ऐसे ही जैसे बड़े-बड़े हास्पिटल में नोड़ा में और गुर्गाओं में और दिली में और एमदाबाद अकोलकतार में होता है फ्री में मतलब कंसर्टेशन से लेके हर चिक दवाई और खाना और रहना सब कुछ फ्री होगा आना जाना तक फ्री करेंगे इंशाल्ला जी आप सब का सही होगा इसकी जरुवत होगी जैहिन जैभारत जै मुल्निवासी जैभीम बंदे मात्रम जैस्माजवाद प्री में बंदेशन से लेके होगा झाल जैस्माजसा जैस्माजवादर कि जैस्माजवा जैसरे अईस प्रेश्परोग होगा जैस्माजवादस टीना जैसा जैस